सब्सक्राइब कीजिए एजिन फर्मर को और बेल आइकन को दबाईए ताकि आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा और वीडियो देख पाए सबसे पहले हैं आपको जानना बहुत जरूरी होता है जिए वीडियो है बिजनेस से रिलेटर जरूर है अपके केरियर से रिलेटर जरूर है हाँ भले बिजन से आप करना चाहें या ना करना चाहें लेकिन ये वीडियो आप जरूर देखिए कि एक ना एक दिन आपके लाइफ में ये पल जरूर आएगा आप जरूर फेस करेंगे या कि ये होईएगा यहाँ बात करते हैं कि मुझे जो कॉमेंट आया मुझे जो करते हैं वह दोस्त चाहते हैं क्या कि वह सब्सक्राइब करना चाहता हूं कि अगर आप सिर्फ कंप्यूटर इंस्टीट खोल सकते हैं उसके लिए अगर है तो बहुत अच्छी बात है नहीं तो आप जिला उद्यों केंदर से खोलना है तो वहां स्कोली कहीं से भी एक करने बाता यघे कंप्यूट पर हैं कि यहा से ब्यूंस एलक के इस लेकित टृप कर सकते हैं कंप्यूटर इंस्टीट का इसे बाड़े में सेटा पूरा Lord इसलिए इस वीडियो को पूरा देखिएगा और पसंद आया तो लाइक और शेर जरूर कर दिजेगा चलिए बात करते हैं यहां पर कैसे कैसे क्या होता है सबसे पहले आपको एक चीज़ समझना होगा आप जो द्योग अदर से या कहीं से भी रेजिस्ट्रेशन लिए तो आप सिर्फ वैलिड नहीं होगा अगर आपके माइंड में यह आता हुगा कि अगलब अगलब वाले लोग इसु कर रहे हैं तो आप पता कर लिजे अगलब अगलब वाले को भी नहीं है उनको यह नहीं मालूम है कि वह गलत कर रहे हैं तो आप देख करके गलत नहीं किजेगा उसका री बड़ी अलग होता है जैसे स्कूल का मानता होता है ने सीभीची बोट से मानता होगा अगर अपका विंस से इस्टेरा बोट से उसका मानता होता मतलल एक्जाम कंट्रोलर जो युनिट है वो अलग होगा और इसको मेनेजिंग-पढाने के लिए हापका कर लिए यहां पर लोग आएंगे बैठेंगे पढ़ेंगे टीचर का पढ़ाई किया इसके बाद क्या सच में क्या सिलेवस होना चाहिए कितना पढ़ना है इसका एक्जाम कैसे होगा सारा कंट्रोलिंग कौन करेगा ति यह आपको मानव संसाधन विकास मंत्राले से लेना पर परमिशन लेना परेगा आईटी डिपार्टमेंट से आपको परमिशन लेना परेगा तब टेक्निकल डिगरी आप दे सकते हैं जैसे कि आप लोग इंजिनिर्ग कॉलेज में सुनते होए गया इसी तरह से अगर बीड कॉलेज होता है इसे एंसी टी है चुकि हम लोग के पा बहुत अच्छी बात है आगे future scope भी रहेगा मेनत भी रहेगा जैके दोस्तों बहुत सारे लोग कॉमेंट यह भी करते हैं कि यार तुभी कर ले पाले तो दोस्तों मैं आपको यह बताना चाहते हूं कि आपके पास भले knowledge पूरा रहे कि काम एक ही किजेगा जिस purpose से आप जो मैं हमेशा से कोशिस करता हूं कि इस knowledge का यूज जो हम अपने दोस्तों के साथ जो है share कर सके ताकि उनको भी knowledge मिले और हो सकता है उसमें सो कोई एक चीज़ कर जाए तो आप यहां पर सूचके बताइए कि क्या आप certificate जो इसू करते हैं तो क्या वह वैलिड होगा नहीं होगा आपको समझ में आ गया ना कि आप जिसको मने 70 परसेंट देज जीगा जिसको मने 80 परसेंट देज जीगा मतला कुछ से कुछ परसेंटेज देते चलेगा आप certificate खूर इसू किया तो वैलिड नहीं होने वाले कहीं भी सरकारी जौब में वैलिड नहीं होगा एक कैंसल कर करना होगा एक और कॉमेंट आया था कि मैं ट्रस्ट का रेजिस्टेशन कर लिए आप वो बिजनस करने के लिए जो क्या करते हैं प्राइवेट लिमिटेड कंपनी या कोई सर्विस नहीं प्रोवाइड करें आपको सरकार उस पर लोन देदेगा यह हो ता बहुत सारे लोग मैं जान पाइए लेकिन बहुत सारे लेवोगों अंगे जूर नहीं यह और वह बस रह जाते हैं उनको कोई बताता नहीं के लिए इसके लिए मेरा लोट्रवीट लेकिन वीडियो देखिएगा ठीक तो इसलिए दोस्तो मैं आपको बताता हूँ सबसे पहले हैं आप ट्रेस हो जाएगा लोग कहेंगा बहुत अच्छा यह एक्ट है लोग नहीं जानते लेकिन वह नहीं करेंगा आपको एक्जाम कंट्रोलिंग बड़ी से अफलिएशन लेना पड़ेगा मानुव संसादर विकास मानता या आप क्या किजिए जिला में जाईए जिला सिक्षा विभाग पूछेज मिले उससे पूछेए कि आईटी डिपार्टमेंट मतलग की टेक्नोलोजी के इंफॉर्मेशन टेक्नोलोजी का डिपार्टमेंट से हमको मानता लेना हमें यह काम करना चाहता हूं वह तो सज्जेस्ट करेंगे आपको डिस्टिक से लेकर किसी सचिए सचिवाले अगरीन हरता है कर सकते हैं नियूदेली से लेते ले तें महелен黨 करते हैं अंदर तो आप आप पूरे आलवरि इंडिया में आप का मतलब इस चुर खोला जा सकते हैं सब अब अपने मन से नहीं काम कर सकते हैं आप पूरे किसी भी कंट्री में चले जाए ये सारा कंट्रोलिंग जो है प्राइबेट सेक्टर में काम करें जैसे माली हमारे पास बीएड कॉलेज है तो यह को पढ़ाने का काम कर रहा हूं एक्जाम को और ले रहा है तो आप यहां पर सुचेंगे अपने मन से ले लिए नहीं मिलेते हैं और इसके बाद यहां जो कहीं से भी अगर मानता लेना होगा तो आप लिए इतना परसंट एक्जाम हुआ और इसका और इसका ओडिट होता है आप सिंपली सुचेंगे कि एक इंडिविज्व एक संस्ता देस पांचाद में मिलके चला लिजेगा आप सर्टिफिकेट इस्व करना सुरू कर दिएगा पॉसिवल नहीं है आपको इसमें करना पड़ेगा सारा अगर अगर आपको इतना लफ्राव नहीं परना तो फ्रें इसमें कमेंट की जो अभी तक है इंडिवर्म कर सुब्सक्राइब नेकर सुब्सक्राव भी कर लिजेगा और इस वीडियो को सेयर करना नहीं बुलिएगा वीडियो दखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद आपका दिन सुब्राइब